रूप geehr âmrम फिर्ट नबशकार दोस्तों आप सबीका वेलकम एक बार फिरसे है ऐसे वीडियो में हमारे पास है बिट XP की flux smartwatch और दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊ muchísimo कि दोस्तों कैसे आप इस वाच को कनेक्ट कर सकते पमे अपने smartphone तो दोस्तो वो आप इस watch में कैसे लगा सकते हूँ इस दोस्तो सब कुछ आपको आज इस वीडियो में बताऊँ गा तो चली दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो इस watch को phone से कनेक्ट करने के लिए दोस्तो यह app आपने स्मारट फोन में इंस्टाल कर लेनी है beat xp free track यह दोस्तो आपको play store में मिल जाएगी और देखी दोस्तो इस app का size है 8.5 MB तो चली दोस्तो इस app को install कर लेते हैं तो देखी दोस्तो यह app अभी हमारे smartphone में देखी install हो चुकिया है and दोस्तो अब आपने अपने phone का Bluetooth on रखना है and location वाला option होता है दोस्तो वह आपने on रखना है and देखी फिर दोस्तो आपने app को open कर लेना है and देखी दोस्तो ऐसे कुछ ए app आपको देखने को मिल जाती है अब आपने यहाँ पर allow कर देना इन को आता है आपनेदेखिया आपको लॉगिन कर लेना है दोस्तों एप में आपने प्रोफाइल को स्क्राइब कर लेना है तो आपने अपना नाम डालना है और जो भी आपके टार्गेट होते हैं वो आपने डाल देना अपनी हईट वेट मेल फीमेल सारी setting आपने कर लीने अपनी profile की और दोस्तों उसके बाद देखें यहां पर आपको अपनी watch का model सेलेक्ट करना है दोस्तों हमारे पास जो भी watch है वो है bit xp flux दोस्तों यहां से देखें अपने watch को सेलेक्ट कर लेना है और देखें दोस्तों यहां पर आपकी watch जो है show करेगी देखिए watch हमारी show कर रहे है beat xp flux तो यहां से अपने watch को select कर लेना है और देखिए दोस्तो फिर आपको watch में notification मिलेगा तो दोस्तो इसको आपने देखिए यहां से accept कर लेना है और देखिए दोस्तो यहां पर pairing successful हो चुका है और देखिए दोस्तो वाच अभी हमारे smartphone के साथ pair हो चुकी है और दोस्तो यहां पर आपको watch में Bluetooth calling वाला feature मिल जाता है दोस्तो वाच को आपने अपने phone के Bluetooth audio device से भी connect कर लेना है तो चलिए दोस्तो इसे connect कर लेते हैं और देखिए दोस्तो यहां पर अगर आप देखोगे तो देखिए दोस्तो वाच अभी हमारे smartphone से connected हो चुकी है 57% हमारी watch चार्ज है और दोस्तो जैसी watch आपके phone से pair हो जाएगी watch में जो day day time में automatically set हो जाता है तो देखिए दोस्तो वाच में भी time हो रहा है 10 बस के 44 मिनट और देखिए मेरे phone में भी अगर आप time देखोगे तो देखिए हो रहा है 10 44 तो दोस्तो यहां पर हमारी जो watch है phone से connect हो चुकी है करने के लिए दोस्तो आपको आपके phone में नुटिफिकेशन मिलेगा watch को Bluetooth audio device से connect करने का सकते हैं अगर आपको नुटिफिकेशन नहीं मिलता है अपने फोन की Bluetooth लिस्ट में जाना है यहाँ पर दोस्तो अगर आप सर्च करोगे तो देखी दूस्तो ऐसे आपकी watch शो करेगी bit xp flux दोस्तो यहाँ से देखिए आपने watch को सेलेक्ट कर जकते हो फिर आपके phone के व्लूटुत audio device से connect कर लेना तो देख поддерж utveck हो चुके हैं तो दोस्तो ऐसे आपके phone में Bluetooth audio डिवाइस से watch connected show होनी चाहिए तभी दोस्तों इस watch में जो calling वाला फीचर है वो काम करेगा आप call receive भी कर सकते हो और call dial भी कर सकते हो बड़ दोस्तों अगर आपके phone के bluetooth audio device में watch ऐसे connected show नहीं कर रही है तो दोस्तों इस watch में calling वाला फीचर वो काम नहीं करेगा तो चलिए दोस्तों अब आपको बताता हूं कि दोस्तों कैसे आप इस watch में customize watch face set कर सकते हो तो यहाँ पर आप में आपने आना है और यहाँ पर आपको एक option मिल जाता है watch faces वाला तो यहाँ पर देखिए आपको एक option मिल जाता है gallery वाला तो यहाँ पर एक option दे रखा take photo तो दोस्तों directly आप camera से photo click करके भी लगा सकते हो बट दोस्तों अगर आपने कोई gallery से photo select करना है तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अपने gallery वाले option पर आ जाना है और यहाँ से दोस्तों आपने देखिए इसको allow कर देना है अदे दोस्तों आपके फोन गालरी एमधियुक αफ आपके फोन को गैलरी को उन्य खला डियर कर दढ़तलर में डालोin अले अपने फोन की तुम करते हो देखिए वसका ओक्लिक कर देखिए and दोस्तों ऑपने द देखिए अपने आपने ओक्डिय औप्शन पिलिक कर देना है अब आपने देखिए अप्लोड वाले ओप्शन पर क्लिक कर देने अब देखिए दोस्तों यह वाच में ट्रांसफर होना स्टार्ट हो चुका है तो देखिए दोस्तों कस्टमाइज वाच फेज अभी हमने सेट किया था इस वाच में और देखिए सेट हो चुका है और देखिए काफी अच्छा लग रहा है दोस्तों वाच को रिसेट करने के बाद देखिए यहां से फेक्टरी रिसेट करने के बाद दोस्तों आपने वाच में वही सारे प्रोसेस तुवारे से फॉलो करने है जो भी दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में बताया था और दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही थ दोग उन्यों